हाई फ्रेंट्स चलिए आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं वीडियो तो पार्सल का ही है लेकिन मैं प्राइज बता दूंगी तो आप लोगों को लेने में कोई प्राब्लेम नहीं होगा ठीक है देखिए यह हमारा एक न्यू मिट्टी है यह मेरे पास ज्यादा नहीं है मैं पर देखिए इसका कुछ टुकड़ा है ऐसे हैं यह एकदम स्मूथ फिनिश है और देखने में पूरा लेकिन यह थोड़ा-थोड़ा ग्रीटी है यह थोड़ा-थोड़ा ग्रीटी है इसलिए हम इसको जस्ट सैंपल की तौर पे हैं मेरे पास ज्यादा नहीं है एक के जी क दो ता है शायद लेकिन यह मुलतानी नहीं है यह भी मुलतानी जैसा है लेकिन यह मिट्टी बहुत अर्थी और इसका ठोड़ा सा स्ट्रोक है यह फिकम है मैं नए मिट्टी यह सब लाने की कोशिश कर रही हूं थोड़ा थोड़ा देखते हैं और यह देखिए यह इसका टेक्शर ऐसा है तो इन्होंने यह एक केजी लिया है दोनों मिला के देखिए कैसे स्मूथ है इसका टेक्शर टेकर यह थूख़ें एक पार्सल यह पार्सल में इन्होंने देखिए स्लेट सोसल लिया है और नाकुमर सोसल लिया है यह बबल्स के साथ जाएगा इसका प्राइज है 280 रूपीज इसमें एक दिया नॉर्मल दिया चोटा सा बजन के लिए भी दिया गया है और उन्होंने नॉर्मल एक मिट्टी का दिया भी मांगा है यहाँ पे जो पार्सल है यह पुरा कस्टोमाइज पार्सल है दो रसी दो रोल मीनी पॉर्ट कोलकता क्लेपॉर्ट पंजाब की मिट्टी फॉरेन क्ले नाकुमाट बटर यह सब मिला कि उन्होंने केजी में लिया है और यह सभी अलग-अलग से पैकिंग होगा इस पार्सल का प्राइज है 300 रुपीस जिसमें क्लेपॉर्ट तो बबल्स लगेगा ही और यह सभी पार्सल हम अलग-अलग पैकेट में डालेंगे नाम लिखेंगे उसके बाद इसका डिस्पैश होगा ठीक है यह 300 रुपीस है कस्टोमाइज पार्सल आच्छा यहाँ पे टेकंधी है और वाइट क्ले हमारे पास थोड़ा साही है तो मैंने सेम्पल की तौर पर दिया है यह बहुत अर्थी है प्योड वाइट है और देखिए पावडर जैसा है यह मेरे पास बहुती कम है क्योंकि यह मिट्टी पहली बात तो लाने में बहुत चूटता है दूसर प्राइज है 250 रुपीज हमारे यहां पर फी जौदत पुज है जो फिशर्जन होता न राए परतिमा को तो मैं को डिखा दूंगी आप चाहे तहें इसमें पंजाब की निद्ट भी ले सकते हैं लेकिन को भी चार आइटें आपको कोई भी चार आइटेम मिला के लेना परेगा तो आपका प्राइज है 250 रुपीज इसमें कुछ बबल्स नहीं लगेगा और यह है हमारे 240 रुपीज वाला पार्सल जिसमें उन्होंने स्मोकी में क्लेपोट लिया है बाकी उन्होंने पंजाब की मिट्टी स्लेट आइटेम कुछ भी नहीं लिया है लेकिन रेड़ बटर नकुमार स्लेट नकुमार यह सब सौसर मिक्स किया है कौन-कौन सा सौसर मु जो भेज सकते हैं तो यह आपको मिल जाएगा यहां पर जो पार्सल है मैं आपको दिखा दूँ इसमें उन्होंने लिया है 500 ग्राम रोल नौन स्मोकी में और 500 ग्राम लिया है मुलतानी का मिनी पोट मिनी हंडी इसका स्टॉक इतना है मैं दिखा दूँगी बाकी लिए पं पंजाब की मिट्टी वाला ग्लास उनका सैंपल है और है यहां पर स्लेट सॉसर और रेड बटर सॉसर ऐसा कुछ है मुझे याद हां यह तो रेड बटर है दिख रहा है यह शायद स्लेट सॉसर है तो इन्होंने यह देर केजी का पार्सल लिया है विदाट बबल्स यह रो आचा यहां पर एक पार्सल है अब देख लीजिए यह है टाइनी वाला पार्सल मैं प्राइस बता टाइनी में इन्होंने अभी क्या क्या लिया है यह देखिया है यह है कच्छे मिट्टी में भी थोड़ा है मिनी गुलक है टाइनी पॉट है टाइनी गुलक है टाइनी एस पॉट है तो यह उन्होंने लिया है इसके साथ एक कलकता क्लेव पॉट और थोड़ा सा रोस्टेन मुलतानी इनका सैंपल है तो यह पार्सल है 300 रुपिस बबल नहीं लगेगा इसमें टाइनिये स्पॉट भी है मैं अच्छे से दिखा नहीं पारी हूँ मैं टाइनिये अभी मेरे पास नॉल्की में नहीं है नॉल्की बन रहा है यह तो चलक है यह बहुत ज़्यादा कच्छा नहीं है रिख यह यह च्छोटे छोटे साइज में हैं यह देखिए यह वन केज़ी स्वेंटी रुपीज है मैं सबको बताती यह बहुत पास्ली पड़ता है टाइनियेस्ट और यह है टाइनी दोनों का साइज में फर्क देख लीजिए और सभी में डिजाइन करना पड़ता है यह क्योंकि यह देखने में आच्छा लगता है और यह अंदर से पका हुआ स्मोकी है गुलग भी टाइनी गुलग भी ऐसा ही स्टॉक है तो चलिए फेल्स मैं आपको अभी पार्सल देखा कि आप भूर नहीं करूंगी मेरे पास अभी यह देखिए जैसे इस तरह के बीग साइस पार्सल जो हमारा ओलेडी पैकिंग हो चुका है यह सब प्राइविट कूरियर में जाएगा यह देखिए और एक रेडी हो रहा है यह रेडी होते ही की पैकिंग हो जाएगा तो फ्रेंस मैंने जो प्राइस बता है आप लोगों को आप लोग फोटो निकाल के मुझे और कर सकते हैं और यह मिट्टी थोड़ा महेंगा भी परता है और यह ग्रिटी है अगर आप लोगों को चाहिए तो हम लाएंगे कोई वाप नहीं है लेकि करेंगे करें लाएंगे काम है ौले हैं और तो हम करेंगे अप्रूपता है और है यह बना वाहिए एलसक्र सफाओी को खाम लोगों को यह डिया घूा थे हburgा जितलो दो जूचौत की लुशता है लेहा है व हम दोगने हो बनाने हैं अब्ट अप्रेंट से अगर झाल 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 झाल